शाहरुख खान की कतर यात्रा के वीडियो और तस्वीरें सोशल मीडिया पर आते ही चा गई हैं। कतर के प्रधान मंत्री मुहम्मद बिन अब्दुलरह्मान बिन जसीम अल्थानी ने किंग खान का गर्मजोशी के साथ स्वागत किया। बॉलीवुड इंडस्ट्री के बादशाह शाहरुख खान अकसर किसी न किसी वजह से सुर्खियों में बने रहते हैं। किंग खान ने हाल ही में कतर की यात्रा की और कई कार्यक्रमों में भाग लिया। इसी से जुड़ी कुछ तस्वीरें और वीडियो अब एकस पर ताबड़तोर वाइरल हो रही हैं। शाहरुख के प्रशंसक ने दोहा से किंग खान के कुछ वीडियो साजा किये हैं। जिन्हें फैंस का बेशुमार प्यार मिल रहा है। एक वाइरल तस्वीर में शाहरुख खान कतर के प्रधान मंत्री मुहम्मद बिन अब्दुलरह्मान बिन जसीम अल्थानी के साथ नजर आ रही हैं। दोनों को बातचीत करते देखा जा रहा है। सफेद शर्ट और नीली जैकेट में किन खान का स्वैक देखते ही बन रहा है। इस दोरान शाहरुख के चहरे की मुस्कुराहट भी साफ देखी जा सकती है। तस्वीर के साथ कैप्शन में लिखा है कतर के प्रधान मंत्री महामहिम शेख मुहम्मद बिन अब्दुलरह्मान बिन जसीम अल्थानी ने बॉलिवुड सूपर स्टार शाहरुख खान का स्वागत किया क्योंकि वह दोहा में FC फाइनल में विशेश अतिथी के रूप में शामिल हुए एक कारण से शाहरुख खान दुनिया के सबसे बड़े स्टार कहलाते हैं। जिनका अभी अन्नाउंस्मेंट नहीं हुआ है। खबरों की माने तो शाहरुख खान साल 2024 के अगले महीने में तीन फिल्मों की अन्नाउंस्मेंट कर सकते हैं।